दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम लोग डिस्कस करेंगे एक अमेरिकन ऑथर William Faulkner की एक short story a rose for Emily. दोस्तों, William Faulkner का ये पहला वर्क है जिसको मैं डिस्कस करने जा रहा हूँ। आप लोगों को अभी तक मैंने बताया नहीं है कि William Faulkner किस टाइप का वर्क लिखा करते थे। ये जो वर्क है ये गॉथिक टाइप का वर्क है, कुछ हद तक साइकोलॉजिकल टाइप का भी है। और ये जो स्टोरी है 1930 में पब्लिश हुई थी, अप्रैल 1930 में। इसके अंदर कमाल की बात यह है कि ये जो टाइटल है अ Rose for Emily, इसमें Emily नाम का एक कैरेक्टर है। इसको पूरी नोवेल के, इसको पूरी शॉर्ट स्टोरी के अंदर एक रोज़ नहीं मिलता है, लेकिन फिर भी इसका नाम अ Rose for Emily है। मैं टाइटल का मतलब बता देता हूँ, आगे स्टोरी पढ़ाएंगे। दोस्तों, ये William Faulkner ने ये उसके लिए एक तरह से पिट्टी दिखाते हुए अपनी तरफ से एक ट्रिब्यूट किया है ये टाइटल Emily को रोज़ देकर एक तरह से। आगे समझ में आ जाएगा, शुरू करते हैं।
जब मिस Emily ग्रियर्सन की डेथ हुई थी तो पूरा टाउन उनके फ्यूनरल को अटेंड करने पहुंचा था। उस फ्यूनरल में मौजूद आदमी लोग इंटरेस्टेड थे उनके मरने के बाद उनके घर को देखने में, जिसमें वो रहती थी। लेकिन उस टाउन की औरतों को कोई इंटरेस्ट नहीं था कि वो अंदर जाकर देखें उस घर को कि वो कैसा रहा होगा। इतने सालों से किसी ने भी नहीं देखा था उस घर को अंदर से। आज उस घर में सिर्फ एक बूढ़ा सा सर्वेंट बचा है जो उस घर का गार्डनर और कुक दोनों था, लेकिन वो भी बहुत कम ही नज़र आता था। एक बड़ा सा स्क्वायरिश फ्रेम हाउस था वो, बहुत ही पुरानी तरीके से उसको डेकोरेट किया गया था। बालकनीज बहुत ही हैवीली चमकीली थी, बहुत पुराने स्टाइल में बना हुआ था, सेवेंटीज़ के टाइम का। जिस टाउन में मिस Emily रहती थी उस टाउन का नाम था जेफरसन टाउन। जो बूढ़ा सा सर्वेंट था उस घर में उसका नाम था टोब, वो एक ब्लैक आदमी था। अब काफ़ी लोग इनकी रेस्पेक्ट करते थे मिस Emily की जब वो ज़िंदा थी। बहुत बड़ी थी वो फैमिली, जब वो ज़िंदा थी तो उनकी बहुत ही रेस्पेक्ट थी, टाउन के लोग भी उनकी बहुत परवाह करते थे। इनफैक्ट 1894 में इस टाउन के एक मेयर थे कर्नल सर्टॉइस, उन्होंने ब्लैक औरतों को गलियों में निकलने के लिए टैक्स लगा दिया था। तो अब उन पर भी टैक्स लगना था, लेकिन उनका टैक्स माफ़ कर दिया गया। इसका रीज़न ये था, पहले तो मिस Emily खुद मना कर देती हैं कि मुझे टैक्स नहीं देना, मैं नहीं दूंगी किसी भी टाइप का टैक्स। उनको टैक्स चैरिटी की तरह लग रहा था, लेकिन ये देना ज़रूरी था। तो उस टाउन के मेयर ने बोला कि मिस Emily के फादर ने इस टाउन को पैसा देकर, उधार पैसा देकर बहुत मदद की है, तो इनसे टैक्स ना लिया जाए। हम ऐसा मान लेंगे कि मिस Emily से टैक्स ना लेकर हम लोग उनके लोन को रीपे कर रहे हैं। लेकिन अब क्या हुआ, टैक्स कलेक्टर्स की एक नई जनरेशन आ गई। वो जनरेशन गई तो नई जनरेशन आ गई। तो उन्होंने देखा कि मिस Emily ने अपना टैक्स पे नहीं किया है, बहुत ड्यू है इनका टैक्स। जनवरी में उन्होंने मिस Emily को नोटिस भेजा कि आपके टैक्सेस ड्यू हैं, तो फरवरी तक उनका कोई भी रिप्लाई नहीं आया। फिर इसके बाद एक फॉर्मल लेटर भेजकर मेयर ने खुद मिस Emily को इनवाइट किया कि आप ऑफिस में आएँ और आकर बात करें। लेकिन उनका एक छोटा सा रिप्लाई आया कि मैं कहीं भी बाहर नहीं गई हूँ, और इसके अलावा टैक्स के नोटिस के बारे में उन्होंने कोई बात नहीं की रिप्लाई के अंदर। इतना घमंड। अथॉरिटीज़ को आया गुस्सा, बोर्ड के मेंबर्स डायरेक्टली पहुँच गए मिस Emily के घर पर। तो टॉब ने उन सबको welcome किया, उस धूल भरे घर में अंदर लेके गया। फायर प्लेस के पास में मिस Emily के फादर का एक पोर्ट्रेट था। मिस Emily आई, मोटी सी औरत जिसके बाल बहुत ही ग्रे थे। तो उन लोगों में से एक आदमी ने बोला, मैडम आपके टैक्सेस ड्यू हैं। मिस Emily ने कहा, आपके पुराने मेयर ने मेरे ऊपर से सारे टैक्स माफ़ कर रखे हैं, क्या आपको नहीं पता? अगर नहीं पता तो मैं क्या करूँ, आप जाके उनसे बात कीजिए। लेकिन जिस मेयर ने टैक्स माफ़ किए थे उसकी दस साल पहले डेथ हो चुकी है, तो ये किससे जाके बात करें? फिर ये अपने नौकर को समझाती है कि तुम ऐसे लोगों को अंदर आने मत दिया करो। मिस Emily उन ऑफिसर्स पर भारी पड़ गई। ये मिस Emily की लाइफ का एक हिस्सा नहीं बता रहे हैं, अलग अलग हिस्से बता रहे हैं। ये उन ऑफिसर्स पर ऐसे ही भारी पड़ी थी जैसे तीस साल पहले वो इन ऑफिसर्स की पहले वाली जनरेशन्स पर भारी पड़ी थी, जिन्होंने इस टाउन में इस बात के लिए प्रोटेस्ट किया कि मिस Emily के घर से बहुत स्मेल आती है, बहुत बदबू आती है। दरअसल इनकी कहानी कुछ ऐसे थी कि अपने फादर के साथ रहा करती थी। इनके फादर की डेथ के बाद ये अकेली हो गई। डेथ के दो साल बाद इनकी ज़िंदगी में एक लड़की की एंट्री हुई, तो टाउन वालों को ऐसा लगा कि वो लड़के से ये शादी करेंगी, लेकिन उसने भी, उस लड़के ने भी इनको अकेला छोड़ दिया। इनके फादर की डेथ के बाद में तो इन्होंने बाहर जाना बहुत कम कर दिया था, लेकिन जब वो लड़का चला गया तो लोगों ने इनको देखना ही बंद कर दिया। मतलब ये दिखना बिल्कुल ही बंद हो गई, अकेली रहना पसंद करने लगी। फिर टाइम गुजरता गया गुजरता गया तो इनके घर से बहुत स्मेल आने लगी। स्मेल बढ़ती गई तो टाउन की औरतों ने इस स्मेल के लिए इनके घर के नौकर को जिम्मेदार ठहराया कि ये जो सर्वेंट है इनका टॉप, इसको किचन संभालना नहीं आता, शायद ये सब्जियां जला देता है बनाता बनाता, इसलिए स्मेल आती है। तो कुछ टाइम बाद एक पड़ोसी लेडी ने मेयर को जाके कंप्लेन की कि इनके घर से बहुत ज़्यादा स्मेल आती है, आप कुछ कीजिए। उस वक्त मेयर थे एक ओल्ड आदमी, जज स्टीवंस। उन्होंने वो कंप्लेंट ली। उसके बाद दो कंप्लेंट्स और आई इनके पास में उसी को लेकर कि उनके घर में बहुत स्मेल आती। अगले दिन इन्होंने रात में इस मुद्दे पर डिस्कशन किया कुछ और ऑफिसर्स के साथ बैठकर। तो उनमें से एक यंगेस्ट मेंबर था, उन्होंने कहा कि सर अब और नहीं, अब हम लोग मिस Emily को एक नोटिस देते हैं, एक डेडलाइन देते हैं कि वो जल्दी से जल्दी अपनी प्रॉपर्टी की सफाई करवाएं। ऐसा कब तक चलेगा मनमानी उनकी। तो जज स्टीवंस ने उससे पूछा, तो अच्छा तुम अब उसके घर में बदबू आ रही है, इसमें उसका क्या फॉल्ट है? हम क्या कहकर उसको अक्यूज़ करें कि तुम्हारे घर में बहुत बदबू आती है, उसके मुंह पे बोल दें? और तुमको ये भी नहीं भूलना चाहिए कि वो एक फ़ीमेल है। अब क्या रास्ता बचा था इनके पास में? अगले दिन रात में चार आदमी मिस Emily के घर में गए, आधी रात में, पता करने के लिए कि कहाँ से स्मेल आ रही है।
कि उस पर कुछ छिड़क देंगे, थोड़ा सही कर सकें हम उसको। तो पहले तो वो मिस Emily के गार्डन में गए, फिर उसके बाद में उन्होंने विंडो से देखा कि मिस Emily मोशनलेस पड़ी थी बेड पर, कोई एक्टिविटी नहीं हो रही थी, वो बेड पर पड़ी थी किसी डेड बॉडी की तरह। ये लोग कुछ कर नहीं पाए, ढंग से देख नहीं पा रहे थे। फिर हफ्ते दो हफ्ते बाद वो स्मेल आना खुद ही बंद हो गई। अब इन टाउन के लोगों को मिस Emily के लिए जितनी रेस्पेक्ट थी, जितना गुस्सा था, उसके साथ साथ इनको बहुत फीलिंग्स भी थी मिस Emily के लिए, बहुत सिंपैथी थी। इनकी ग्रेट आंट पागल हो गई थी, इतने सारे लड़कों को मिस Emily ने रिजेक्ट कर दिया था, उसके बाद इनकी शादी नहीं हुई क्योंकि वो सब इनसे छोटे थे, उम्र में नहीं मतलब लेवल में छोटे थे। इनके फादर के जीते जी तो इनकी शादी नहीं हो सकी, तब तक इनकी उम्र तीस साल हो गई थी, तभी भी ये सिंगल थी। उम्मीद ख़त्म हो गई थी कि अब इनकी शादी होगी। तो टाउन के लोग समझ रहे थे कि ये खुद में भी बहुत प्राउड है ये लड़की, अपने आप में घमंड बहुत है इसमें। तो इनके फादर की डेथ के बाद में इनको पूरा ये घर मिल गया। उस वक्त इनके फादर की डेथ हो गई थी। इनके फादर की डेथ से इनको बहुत झटका लगा था। फिर टाउन की लेडीज़ मिस Emily के पास आई उस दिन इनके फादर की डेथ के टाइम पर। तो मिस Emily के फेस पर बिल्कुल भी दुख नहीं था। बड़ी हैरानी की बात थी। वो लेडीज़ से बोली कि मेरे फादर मरे नहीं हैं। तीन दिन तक उन्होंने अपने फादर की डेड बॉडी को किसी को हाथ नहीं लगाने दिया। तीन दिन तक बहुत बड़ी बात होती है। तो मिनिस्टर्स और डॉक्टर्स ने उनसे कहा कि आपके फादर की बॉडी को डिस्पोज करना पड़ेगा, लेकिन वो नहीं मानी। तो फोर्सफुली उनसे ये काम करवाया गया, उनसे बॉडी छीन कर उनको दफनाने का सारा काम करवाया। ऐसे लगा जैसे उनकी बहुत बड़ी चीज़ उनसे छिन गई हो। तो टाउन वाले बोले उस वक्त हमें इस बात में कोई भी पागलपन नहीं लगा। मिस Emily ऐसे नहीं लगा कि मिस Emily पागल हो गई है, क्योंकि उन्होंने तीन दिन तक अपने फादर की डेड बॉडी को अपने पास में रखा। हमने सोचा कि ये तो बड़ी ही नॉर्मल सी बात है, अगर हमारी फैमिली में भी हमारे अलावा सिर्फ एक ही मेंबर होगा, उसकी भी अगर डेथ हो जाए तो ऐसा करना स्वाभाविक है। तो लोग ले गए उनके फादर को उनसे दूर, जिसके बाद लंबे टाइम तक वो बीमार रही। उसके बाद हम लोगों ने जब उनको देखा तो देखते रह गए, क्योंकि उन्होंने अपने बाल छोटे-छोटे कटवा लिए थे। उन्होंने लड़की बनना शुरू कर दिया था। इस टाइम पर कंस्ट्रक्शन कंपनी इस टाउन में आई थी, अथॉरिटीज़ की तरफ से ही थी रास्ता बनाने के लिए। उस कंपनी को लीड कर रहा था एक आदमी, होमर बैरन। इस आदमी होमर की जान पहचान इस टाउन के सभी लोगों से बढ़ने लगी। माहौल ऐसा हो गया कि टाउन में जहाँ भी तुमको लोगों की ज़ोर ज़ोर से हंसने की आवाज़ आ रही है तो इसका मतलब होमर बैरन आसपास ही है, उन लोगों के बीच में ही है। तो उसके बाद हम लोगों ने मिस Emily के साथ उस आदमी को देखना शुरू कर दिया। हमें बहुत खुशी थी कि इस आदमी के साथ में मिस Emily का इंटरेस्ट बढ़ता जा रहा है, लेकिन इसके साथ साथ ये भी दुख था उनके लिए कि ये लेबर क्लास का आदमी है, इस आदमी से मिस Emily कभी शादी नहीं करेगी, हम लोग जानते थे। तो टाउन के बूढ़े लोगों ने हमसे कहा कि मिस Emily बहुत सीरियस है उस लड़के को लेकर, अब इनके फैमिली मेम्बर्स को बुलवाओ जो बहुत दूर रहते हैं, कि आकर इनको समझाए कि इस लड़के से ये शादी ना करें। तो बुलवाया गया भाई, इनकी कज़न सिस्टर्स को, दो फीमेल कज़न्स आई थी इनकी, इनके पास में रहने के लिए। अब होमर उस टाइम पर Emily से मिलने नहीं आता था जिस टाइम पे इसकी फीमेल कज़न्स इसके पास में थी, लेकिन जब वो चली गई तो ये मिस Emily से मिलने वापस आने लगा। अब कोई क्या करे, मिस Emily की शादी कोई भी होमर के साथ होने नहीं देगा क्योंकि ये उसके लेवल का नहीं था, आज तक कभी होने नहीं दी नीचे नीचे लेवल के आदमी से, तो ये कैसे कर सकता था शादी। तो ये क्या करती है, एक दवाई की दुकान पर जाकर जहर मांगती है, लेकिन वो दवाई वाला इसको बोला कि हम ऐसे किसी को जहर नहीं देते। तो वो घूर कर उस दवाई वाले की तरफ देखने लगी, तो इसको पैकेज में जहर मिल गया। घर में जब वो पैकेज इसने खोला तो उस पैकेज पर लिखा था चूहे मारने के लिए। ये उस जहर बेचने वाले ने खुद ने लिखा था। और हम लोगों को लगा कि मिस Emily खुद को मारने वाली है। ये टाउन के लोग बोल रहे हैं कि हम लोगों को लगा मिस Emily खुद को मारने वाली है। हम लोगों ने सोचा कि मिस Emily के लिए शायद यही सही था, क्योंकि वो लड़का होमर मिस Emily से शादी करने के लिए बिल्कुल इंटरेस्ट नहीं था। तो टाउन की औरतों ने बोलना शुरू कर दिया कि इन दोनों के रिलेशन से टाउन की यंग जनरेशन्स क्या सीखेंगी। मिस Emily ने उस आदमी के लिए बहुत सारे गिफ्ट्स ऑर्डर कर दिए थे, बहुत सारे गिफ्ट्स, उनके लिए कपड़े, बहुत सारे गिफ्ट्स। फिर हम लोग तब भी ये चीज़ देखकर सरप्राइज़ नहीं हुए कि होमर बैरन अचानक से टाउन छोड़कर भाग गया, क्योंकि वो इस टाइप का आदमी नहीं था कि वो Emily से शादी करे। तो हम लोगों को लगा शायद मिस Emily उसके पीछे पीछे, इनका दोनों का प्लान होगा कि मिस Emily थोड़े दिन बाद उसके पीछे पीछे ये टाउन छोड़कर चली जाएंगी और दोनों शादी कर लेंगे, लेकिन वो कहीं नहीं गई। इसके बाद जब हमने मिस Emily को देखा तो बहुत ही मोटी सी, सफ़ेद बाल हो गए थे, दरवाजे हमेशा बंद रखती थी। छः सात साल बाद वो चालीस साल की एज की हो गई थी। उस वक्त यह ना तो बाहर जाती थी ना किसी को अंदर आने देती थी। बस कुछ बच्चियां इनके पास जाती थी पेंटिंग सीखने के लिए, चाइनीज़ पेंटिंग। लेकिन जब वो लड़कियां बड़ी होती गई तो उनके पेरेंट्स ने मिस Emily के पास उनको भेजना बंद कर दिया। अब ऐसा टाइम गुजरता गया गुजरता गया और एक दिन वो बुढ़ी होकर बीमार होकर मर गई। अब कहानी आ जाती है प्रेजेंट में। मिस Emily का फ्यूनरल चल रहा है, टाउन के सारे लोग उनके फ्यूनरल को अटेंड करने पहुंचे हैं। इसके साथ साथ उनके अंदर एक उत्सुकता भी है कि हम उनका घर चेक करने जाएंगे। मिस Emily की खुद की कज़न्स भी आई थी उस घर को अंदर से देखने के लिए। वो लोग गए भाई घर के अंदर। अंदर जाते ही मिस Emily के फादर का एक बड़ा सा पोर्ट्रेट उन्होंने देखा। पूरा घर ढंग से देखने के बाद में टाउन के लोग अच्छे से ये बात जानते थे कि ऊपर की तरफ मिस Emily का एक सीक्रेट रूम है जो कि 40 सालों से उनके अलावा किसी ने भी नहीं देखा, जिसमें वो सोती थी। मिस Emily को दफनाने के बाद में उस कमरे को खोला गया। वो कमरा बहुत ही कब्र जैसा, धूल मिट्टी, लेकिन डेकोरेटेड था। टेबल पर होमर के लिए बहुत सारे गिफ्ट्स वगैरह पड़े थे और जब बिस्तर पर देखा तो एक इंसान की हड्डियों का ढांचा।
बिस्तर से चिपक गया था। उसका सर तकिए पर पड़ा था, तकिए से चिपक गया था और वो हड्डियों का ढांचा था खुद होमर का। वो चूहे मारने वाले जहर से इसने होमर को मारा था और 40 सालों से ये उसके साथ बिस्तर पर सोती थी। मिस एमिली का कैरेक्टर कुछ ऐसा था कि वो चेंज एक्सेप्ट नहीं कर सकती थी, चाहे उसकी फादर की डेथ हो या फिर होमर का दूर जाना, वो किसी भी टाइप का चेंज एक्सेप्ट नहीं कर सकती थी।